चलिए भाई, कुछ आज कुछ आज बेसिक Static GK कर लिया जाए, जो हमारा Compatison Exam one day exam के लिए इम्पोर्टेंट है। गुजरात प्रांत में कच्छ की खाड़ी के उत्तर में कच्छ का रण स्थित है, जो कि एक नमकीन दलदली स्थल का स्थल है। इसका क्षेत्रफल बीस हज़ार सात सौ बीस वर्ग किलोमीटर है। कच्छ के रण में 24 डिग्री उत्तरी अक्षांश से 27 किलोमीटर उत्तर दिशा से होकर भारत पाक सीमा रेखा जाती है। भारत पाकिस्तान के बीच इस क्षेत्र को लेकर भी विवाद है। इस दलदली स्थल के नौ हज़ार पैंसठ वर्ग किलोमीटर इलाके पर पाकिस्तान अपना अधिकार जताता है। श्रीलंका और तमिलनाडु के बीच पाक स्ट्रेट अवस्थित है। समुद्र पार भारत का निकटतम पड़ोसी देश श्रीलंका है। यह पाक जलडमरूमध्य द्वारा भारतीय भूभाग से अलग होता है। यह बंगाल की खाड़ी को मन्नार की खाड़ी से जोड़ता है। इसकी चौड़ाई चौंसठ से एक सौ सैंतीस किलोमीटर तक है। इसका नामकरण तत्कालीन मद्रास प्रेसिडेंसी के गवर्नर 1755 से सत्रह रॉबर्ट पाक के नाम पर किया गया है। रामेश्वरम पंबन द्वीप पर स्थित है, जो कि आदम ब्रिज का एक भाग है। स्मरणीय है कि श्रीलंका और तमिलनाडु के बीच आदम ब्रिज अवस्थित है। पाक अधिकृत कश्मीर, जिसे कहा जाता है पीओके, भारत का वह भूभाग है जो कि पाकिस्तान के कब्जे में है। वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ादी के तुरंत बाद पाकिस्तान ने कबालियों के सहयोग से इस भूभाग पर कब्जा जमाया था। देश के सत्रह राज्य ऐसे हैं जिनकी सीमा पड़ोसी देशों से स्पर्श करती है। वर्ष चौदह सौ सैंतालीस में सम्राट जॉन द्वितीय के आदेश पर वास्को डी गामा पुर्तगाल भारत की, जो पुर्तगाल का था, भारत की खोज यात्रा पर निकला था। पूर्वी अफ्रीका में इब्न माजिद नामक भारतीय नौचालक ने उसे भारत का रास्ता उसे भारत का रास्ता बताया था।
मई चौदह सौ अट्ठानवे में वह भारत के मालाबार तट पर पहुँचा था। यही कारण है कि वह भारत की खोज का श्रेय वास्को डी गामा को जाता है। भारतीय महाद्वीप भारत स्वयं में एक बड़ी व विस्तृत भौगोलिक इकाई है। इसी कारण से इसे भारतीय उपमहाद्वीप का कहा जाता है। इसका विस्तार अद्भुत व विधि विविधता पूर्वक पूर्ण है। इसके उत्तर में जहाँ हिमालय जैसे पर्वत अवस्थित है, वहीं सिंधु, गंगा और ब्रह्मपुत्र के विस्तृत मैदान है। दक्षिण में प्रायद्वीपीय पठार है, वहीं उत्तर का कुछ क्षेत्र व पश्चिम में लंबे रेगिस्तान है। भारतीय उपमहाद्वीप में गंगा, कावेरी, ब्रह्मपुत्र, कृष्णा, सिंधु, गोदावरी, तापी व नर्मदा जैसी विस्तृत नदियों का संजाल है। इसके दक्षिण में हिंद महासागर हिलोरों मारता है, जिसे ब्रिटिश झील की उपमा प्रदान की गई है। भौगोलिक विविधता और विस्तार की वजह से ही इस क्षेत्र को भारतीय उपमहाद्वीप की संज्ञा दी गई है। भारतीय उपमहाद्वीप में सम्मिलित है भारत, पाकिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश और भूटान। प्रशासकीय इकाइयाँ 2011 के अनुसार इकाई राज्यों संघीय क्षेत्रों की संख्या 35 थी 2001 में, बढ़कर 2011 तक 36, वृद्धि सिर्फ वन की हुई, एक की हुई। जिलों की संख्या 2001 तक पाँच सौ तिरानवे थी, 2011 तक बढ़कर 640 हो गई, सिर्फ सैंतालीस की वृद्धि हुई। उप जिलों की संख्या पाँच हज़ार चार सौ तिरसठ थी 2001 तक और 2011 तक हो गई पाँच हज़ार नौ सौ चौबीस, जिसमें वृद्धि चार सौ इकसठ की हुई। नगरों की संख्या 2001 में पाँच हज़ार एक सौ इकसठ थी और 2011 तक सात हज़ार नौ सौ तैंतीस हो गई, जिसमें वृद्धि दो हज़ार सात सौ बहत्तर की हुई। संविधिक नगरों की संख्या 2001 तक सैंतीस सौ निन्यानवे थी और 2011 तक चार हज़ार इकतालीस हो गई, जिसमें वृद्धि दो सौ बयालीस की हुई। जनगणना नगरों की संख्या 2001 तक तेरह सौ बासठ थी, जिसमें वृद्धि होकर अड़तीस सौ बानवे हो गई। अब वृद्धि दर हुई इसमें पच्चीस सौ तीस वृद्धि दर हुई। ग्रामों की संख्या 2001 में छः लाख अड़तीस हज़ार पाँच सौ अट्ठासी थी और 2011 तक जिसमें बढ़ोतरी हो बढ़ोतरी हुई 2011 में बढ़ोतरी हुई छः लाख चालीस हज़ार नौ सौ तीस की बढ़ोतरी वृद्धि जिसमें हुई दो हज़ार तीन सौ बयालीस गाँवों की वृद्धि 2011 की जनगणना के अनुसार हुई। भारत के पड़ोसी देश। भारत के कुल नौ पड़ोसी देश हैं, जिनमें से सात पड़ोसी देशों से भारत की स्थलीय सीमा स्पर्श करती है। श्रीलंका और मालदीव हिंद महासागर में अवस्थित द्वीपीय देश है जो हमारे पड़ोसी तो है, किंतु इनसे हमारी स्थलीय सीमा का स्पर्श नहीं होता है। मन्नार की खाड़ी तथा पाक जल संधि द्वारा श्रीलंका भारत से अलग हुआ। पाकिस्तान, मालदीव, श्रीलंका, म्यांमार व बांग्लादेश से। बांग्लादेश वे देश हैं जिनसे भारत की जलीय सीमा का स्पर्श होता है। पाकिस्तान, म्यांमार व बांग्लादेश वे तीन देश हैं जिनसे भारत के स्थलीय व जलीय दोनों सीमाओं का स्पर्श होता है। जिन सात देशों से भारत की स्थलीय सीमा स्पर्श करती है वह इस प्रकार है, जिसमें भारत के स्थलीय सीमा को स्पर्श करने वाले पड़ोसी देश और सीमा की लंबाई किलोमीटर में। बांग्लादेश चार हज़ार छियानवे पॉइंट सात किलोमीटर, चीन तीन हज़ार चार सौ अट्ठासी किलोमीटर, पाकिस्तान तीन हज़ार तीन सौ तेईस किलोमीटर, नेपाल एक हज़ार सात सौ इक्यावन किलोमीटर, म्यांमार एक हज़ार छः सौ तिरालीस किलोमीटर, भूटान छः सौ निन्यानवे किलोमीटर, अफगानिस्तान एक सौ छः किलोमीटर। जिनमें कुल जिनमें कुल इनकी किलोमीटर कुल पंद्रह हज़ार एक सौ छः पॉइंट सात किलोमीटर टोटल दूरियाँ हुई। मैकमोहन रेखा, इसे भारत और चीन के मध्य की सीमा रेखा के रूप में जाना जाता है। वर्ष 1914 के 27 अप्रैल को सीमा रेखा के रूप में इसका निर्धारण किया गया था। सर हेनरी मैकमोहन द्वारा यह सीमा रेखा निर्धारित की गई थी। भारत के राज्य अरुणाचल प्रदेश और चीन के मध्य इसकी अवस्थिति है।
डुरंड रेखा भारत विभाजन से पूर्व भारत और अफगानिस्तान के मध्य की सीमा रेखा को डुरंड रेखा के नाम से जाना जाता था। अब यह रेखा पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच सीमा को निर्धारित करती है। सर मोर्टिमर डुरंड ने वर्ष अठारह सौ तिरानवे में इस रेखा के माध्यम से भारत व अफगानिस्तान की सीमा का निर्धारण किया था। स्मरण रहे कि तब पाकिस्तान अविभाज्य भारत का एक हिस्सा था। रेडक्लिफ रेखा वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में सर सिरिल रेडक्लिफ ने भारत और पाकिस्तान के बीच इस सीमा रेखा का निर्धारण किया था। स्मरण रहे कि तब बांग्लादेश पाकिस्तान का ही एक अंग था और यह पूर्वी पाकिस्तान के नाम से जाना जाता था। अब यह रेखा भारत पाकिस्तान और भारत बांग्लादेश की सीमा का निर्धारण करती है। विदित हो वर्ष उन्नीस सौ इकहत्तर में बांग्लादेश एक प्रभुसत्ता संपन्न देश के रूप में अस्तित्व में आया था। लाइन ऑफ कंट्रोल, जिसे एलओसी के नाम से जाना जाता है, यह भारत और पाकिस्तान के मध्य की वह युद्ध विराम रेखा है जो नियंत्रण रेखा लाइन ऑफ कंट्रोल कहलाती है। जिस स्थान पर यह रेखा समाप्त होती है उसे एनजे नौ हज़ार आठ सौ बयालीस कहा जाता है, अट्ठानवे बयालीस कहा जाता है, जिसका अर्थ पूर्वी अक्षांश पर अट्ठानवे डिग्री और उत्तरी अक्षांश पर बयालीस डिग्री है। इस रेखा का निर्धारण वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर में शिमला समझौते के तहत हुआ था। स्मरणीय तथ्य, भारत के स्थलीय सीमा का सर्वाधिक विस्तार चार हजार छियानवे पॉइंट सात किलोमीटर है, बांग्लादेश के साथ है, यानी यह भारत की सर्वाधिक लंबी स्थलीय अंतर्राष्ट्रीय सीमा है। अंतर्राष्ट्रीय सीमा है। भारत के स्थलीय सीमा का सबसे कम विस्तार 106 किलोमीटर अफगानिस्तान के साथ है। भारत विभाजन से पूर्व भारत अफगानिस्तान की सीमा रेखा का नाम डुरंड रेखा था। वर्तमान में यह रेखा पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच सीमा का निर्धारण करती है। मिश्मी, पटकोई, अराकान योमा तथा नागा पहाड़ियों द्वारा भारत और म्यांमार के मध्य सीमा का निर्धारण होता है। पड़ोसी देशों की सीमा को छूने वाले भारतीय प्रांत। भारत के कुछ प्रांत ऐसे भी हैं जो पड़ोसी देशों की सीमा पर अवस्थित हैं। ऐसे राज्यों का विवरण निम्न है। राज्य पड़ोसी देश अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड।
गुजरात, पंजाब, राजस्थान, जम्मू कश्मीर ये पाकिस्तान से लगता है। अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड ये चार राज्य म्यांमार से लगता है। जम्मू कश्मीर सिर्फ वन अफगानिस्तान से लगता है। हिमाचल प्रदेश, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर व उत्तरांचल ये पांच राज्य चीन से लगता है। पश्चिमी बंगाल, असम, त्रिपुरा, मेघालय व मिजोरम पांच राज्य बांग्लादेश के साथ करता है। सिक्किम व पश्चिम बंगाल, अरुणाचल प्रदेश व असम ये चार भूटान के साथ। उत्तरांचल, उत्तर प्रदेश, सिक्किम, बिहार व पश्चिम बंगाल ये नेपाल के साथ सीमा साझा करता है। स्मरणीय तथ्य, त्रिपुरा तथा बांग्लादेश की सीमा को शून्य रेखा जीरो लाइन नाम दिया गया है। त्रिपुरा तीन तरफ से बांग्लादेश से घिरा भारतीय राज्य है। पाकिस्तानी सीमा से लगे भारतीय राज्यों में सबसे ज़्यादा लंबाई 1225 किलोमीटर जम्मू कश्मीर की है। भारत के राज्य अरुणाचल प्रदेश और चीन के मध्य में एक मोहर रेखा सीमा का निर्धारण करती है। 27 अप्रैल 1914 के इस रेखा का निर्धारण किया गया था। इस रेखा का निर्धारण किया गया था। अरुणाचल प्रदेश की सर्वाधिक सीमा म्यांमार से स्पर्श करती है। मणिपुर राज्य की सीमा बांग्लादेश से नहीं लग, नहीं मिलती या लगती नहीं है। त्रिपुरा राज्य तीन तरफ से बांग्लादेश से घिरा हुआ है, अतः इसके तीन तरफ अंतर्राष्ट्रीय सीमा है। तटरेखा की दृष्टि से भारत के पांच बड़े राज्य। तटरेखा की दृष्टि से भारत के पांच बड़े राज्यों केंद्र शासित प्रदेशों की स्थिति क्रमवार इस प्रकार है। राज्य केंद्र शासित प्रदेश तटरेखा किलोमीटर में अंडमान निकोबार द्वीप समूह उन्नीस सौ बासठ, गुजरात सोलह सौ, आंध्र प्रदेश नौ सौ सत्तर, तमिलनाडु नौ सौ सात, महाराष्ट्र नौ सौ महाराष्ट्र सात सौ बीस किलोमीटर में है। भौगोलिक क्षेत्रफल की दृष्टि से देश के पांच बड़े जिले हैं। जिला क्षेत्रफल वर्ग किलोमीटर में है। कच्छ पैंतालीस हज़ार छः सौ बावन वर्ग किलोमीटर में, लेह पैंतालीस हज़ार एक सौ दस किलोमीटर वर्ग में है। जैसलमेर अड़तीस हज़ार चार सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर में है।
बाड़मेर अट्ठाईस हज़ार तीन सौ सत्तासी वर्ग किलोमीटर में है। बीकानेर सत्ताईस हज़ार दो सौ चौरासी वर्ग किलोमीटर में है। भौगोलिक क्षेत्रफल की दृष्टि से पाँच बड़े राज्य। क्षेत्रफल के अनुसार राजस्थान राजस्थान तीन लाख बयालीस हज़ार दो सौ उनहत्तर वर्ग किलोमीटर में है। मध्य प्रदेश तीन लाख तीन लाख आठ हज़ार दो सौ बावन वर्ग किलोमीटर में है। महाराष्ट्र तीन लाख सात हज़ार सात सौ तेरह वर्ग किलोमीटर में है। उत्तर प्रदेश दो लाख तिरालीस हज़ार दो सौ छियासी वर्ग किलोमीटर में है। जम्मू जम्मू एवं कश्मीर दो लाख बाईस हज़ार दो सौ छत्तीस वर्ग किलोमीटर में है। पहले अविभाजित आंध्र प्रदेश क्षेत्रफल की दृष्टि से देश में चौथे पायदान पर था, किंतु वर्ष चौदह, दो हज़ार चौदह में तेलंगाना राज्य के गठन के बाद आंध्र प्रदेश अब आठवें पायदान पर आ गया है। अक्षांशीय दृष्टि से भारत उत्तरी गोलार्ध का देश है, जबकि देशांतरीय दृष्टि से इसकी स्थिति पूर्वी गोलार्ध में मध्यवर्ती है। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश अंडमान निकोबार द्वीप समूह क्षेत्रफल आठ हज़ार दो सौ उनचास वर्ग किलोमीटर में है, जबकि सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप क्षेत्रफल बत्तीस वर्ग किलोमीटर में है। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा जिला गुजरात प्रांत का कच्छ क्षेत्रफल पैंतालीस हज़ार छः सौ बावन वर्ग किलोमीटर में है, जबकि सबसे छोटा जिला पांडिचेरी का माहे क्षेत्रफल नौ वर्ग किलोमीटर में है। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार भारत जिलों की कुल संख्या 640 है। गांवों की कुल संख्या बिना बसे हुए गांवों सहित छः दशमलव चार एक लाख है। सिक्किम जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य है। एर्नाकुलम कोची का जुड़वा नगर है। एर्नाकुलम कोची का जुड़वा नगर है, जबकि हैदराबाद जबकि हैदराबाद जुड़वा नगर सिकंदराबाद का है। सिकंदराबाद का है। पटकोई, मिश्मी, नागा एवं आराकान योमा वे प्राकृतिक पहाड़ियाँ हैं जो भारत और म्यांमार के बीच सीमा का निर्धारण करती है। केंद्र शासित प्रदेश पांडिचेरी का विस्तार जिन तीन राज्यों में है वे है तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश एवं केरल। पांडिचेरी के अंतर्गत आने वाले क्षेत्रों की राज्यवार स्थिति इस प्रकार है। पांडिचेरी एवं कराईकल तमिलनाडु की सीमा में स्थित है, जबकि माहे केरल तथा यमन आंध्र प्रदेश की सीमा में स्थित है। सिक्किम प्रांत की सीमाएँ भूटान, चीन एवं नेपाल को स्पर्श करती है। पिग्मिलियन तथा पार्सन पॉइंट नामों से भी इंदिरा पॉइंट जाना जाता है। भारत का उत्तर प्रदेश वह प्रांत है जिसमें जिलों और गांवों की संख्या सर्वाधिक क्रमशः पचहत्तर एवं सत्तानवे हजार नौ सौ इकतालीस है। लगभग एक एक सौ बयासी किलोमीटर के बराबर एक समुद्री मील होता है। मील होता है। आ जाइए भाई भारतीय संविधान। भारतीय संविधान। संविधान सभा। संविधान सभा का गठन कैबिनेट मिशन प्रस्ताव के तहत किया गया था। इसमें प्रत्येक दस लाख की आबादी के लिए एक प्रतिनिधि का प्रावधान था। संविधान सभा के प्रतिनिधियों का निर्वाचन वयस्क मताधिकार के आधार पर नहीं हुआ था। अतः इसे एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न संस्था नहीं माना जा सकता। संविधान सभा में ब्रिटिश प्रांतों से दो सौ छियासी दो सौ छियानवे ब्रिटिश भारत से दो सौ बानवे तथा कमिश्नरी क्षेत्र से चार तथा देशी रियासतों से तिरानवे प्रतिनिधि चुने गए थे।
संविधान के अंतिम मूल मसौदे पर 24 जनवरी 1950 को हस्ताक्षर किए गए। संविधान सभा की प्रथम बैठक 9 दिसंबर 1946 को संसद भवन के केंद्रीय कक्ष में संपन्न हुई, जिसमें डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को अस्थायी अध्यक्ष चुना गया। 11 दिसंबर 1946 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष चुना गया। कांग्रेस कार्यकारिणी ने 1934 में पटना अधिवेशन में वयस्क मताधिकार के आधार पर संविधान सभा के गठन का प्रस्ताव पारित किया था। संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार डॉक्टर बी एन राव थे। संविधान सभा में बी आर अंबेडकर का निर्वाचन पश्चिम बंगाल से हुआ था। डॉक्टर भी डॉक्टर बी एन राव द्वारा तैयार संविधान के प्रारूप पर विचार के लिए 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को सात सदस्यीय प्रारूप समिति का गठन किया गया, जिसके अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। प्रारूप समिति में अपने योगदान के कारण ही डॉक्टर अंबेडकर को संविधान सभा का पिता कहा जाता है। प्रारूप समिति में कांग्रेस के एकमात्र सदस्य के एम मुंशी थे। संविधान सभा में हैदराबाद रियासत के प्रतिनिधि ने भाग नहीं लिया था। संविधान निर्मात्री परिषद के झंडा समिति के अध्यक्ष जे बी कृपलानी थे। संविधान सभा ने 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को राष्ट्रीय ध्वज को स्वीकार किया था। संपूर्ण संविधान के निर्माण में दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन लगे। संविधान के प्रारूप पर 114 दिनों तक चर्चा चली तथा तीन दिन वाचन हुए। 24 जनवरी 1950 को संविधान सभा ने डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को भारत का प्रथम राष्ट्रपति निर्वाचित किया।
भारतीय संविधान विश्व का सबसे बड़ा और विस्तृत लिखित संविधान है, जिसमें मूलतः 22 भाग, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद व आठ अनुसूचियाँ थी। वर्तमान में इस संविधान में 26 भाग, चार सौ छियालीस अनुच्छेद व बारह अनुसूचियाँ है। हालाँकि भागों एवं अनुच्छेदों का संख्या क्रम अभी भी अभी भी अभी भी पूर्वतः बाईस एवं तीन सौ पंचानवे संख्याओं में ही प्रदर्शित है और नए भागों एवं नए अनुच्छेदों को उनके पूर्व के संख्या क्रम के साथ ए बी आदि जोड़कर संख्यांकित किया जाता है। भारतीय संविधान की विशालता के कारण ही इसे वकीलों का वर्ग, वकीलों का स्वर्ग, लोअर पैराडाइज कहा जाता है। भारतीय संविधान की विशालता के कारण ही इसे वकीलों का स्वर्ग कहा जाता है। संविधान सभा में प्रतिनिधियों का निर्वाचन प्रांतीय विधानसभा द्वारा एकल संक्रमणी मत पद्धति से अनुपातिक प्रतिनिधित्व के अनुसार किया गया था। संविधान सभा द्वारा भारतीय संविधान को 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंगीकृत, अधिनियमित व आत्मा समर्पित किया गया। इसी कारण प्रत्येक वर्ष 26 नवंबर को विधि दिवस के रूप में मनाया जाता है। भारत प्रशासन अधिनियम 1935 भारतीय संविधान का सबसे बड़ा स्रोत है। भारतीय संविधान का उद्देश्य का तेरह दिसंबर 1946 को जवाहरलाल नेहरू ने संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तुत किया, जिसमें संविधान की भावी रूपरेखा प्रस्तुत की गई। उद्देश्य प्रस्ताव पर विचार विमर्श के बाद 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को इसे सर्वसम्मानित, सर्वसम्मति से पास किया गया। केशवानंद भारती बनाम केरल राज्यवाद के अनुसार उद्देश्य का संविधान का अंग है, पर इसे न्यायालय में कानूनी दर्जा प्राप्त नहीं है। उद्देशिका को संविधान की आत्मा और संविधान निर्माताओं के मन की कुंजी कहा गया है। इसके परिप्रेक्ष्य में संवैधानिक अधिनियमों की व्याख्या की जा सकती है। उद्देशिका में प्रयुक्त हम भारत के लोग शब्द से स्पष्ट है कि भारत की संप्रभुता भारत की जनता में निहित है।
भारत एक गणतंत्र है। इसका अर्थ यह है कि भारत का राष्ट्राध्यक्ष निर्वाचित होगा, आनुवंशिक नहीं रहेगा। बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा उद्देशिका में समाजवादी और पंथ निरपेक्ष शब्द जोड़े गए तथा राष्ट्र की एकता को राष्ट्र की एकता और अखंडता से प्रतिस्थापित किया गया। प्रतिस्थापित किया गया। उद्देशिका में संविधान के अंगीकरण की तिथि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास दी गई। इसी कारण 26 नवंबर भारत में विधि दिवस के रूप में मनाया जाता है। नागरिकता, निर्वाचन, अंतरिम संसद, अल्पकालिक और परिवर्ती उपबंध जैसे कुछ अनुच्छेद संविधान की स्वीकृति के तुरंत पश्चात अर्थात 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को ही लागू कर दिए गए। 26 जनवरी 1950 को संपूर्ण संविधान लागू हुआ और उसी दिन भारत एक गणराज्य घोषित हुआ। उसी दिन हमारा भारत एक गणराज्य घोषित हुआ। संघ और राज्य क्षेत्र, संघ और राज्य क्षेत्र। भारतीय संविधान में हमारे देश को इंडिया यानी भारत, भारतीय संविधान में हमारे देश को इंडिया यानी Bharat, India that is Bharat नाम से संबोधित किया गया। भाषाई आधार पर सर्वप्रथम गठित होने वाला राज्य आंध्र प्रदेश है उन्नीस सौ तिरपन में। संसद विधि द्वारा नए राज्यों का निर्माण और वर्तमान राज्यों के क्षेत्रों, सीमाओं और नामों में परिवर्तन कर सकती है तथा इसके लिए संविधान संशोधन की आवश्यकता नहीं होती है। वर्तमान में भारत में 28 राज्य और 7 संघ शासित प्रदेश है, जिनके नाम संविधान की प्रथम अनुसूची में उल्लिखित है। फ्रांसीसी उपनिवेशों का भारत में विलय आपसी समझौते के परिणाम स्वरूप संभव हुआ उन्नीस सौ चौवन में।
गोवा, दमन व दीव को सैनिक कार्यवाही द्वारा पुर्तगाली कब्जे से मुक्त कराकर भारत में विलय किया गया 18 दिसंबर 1960 को। सिक्किम विधानसभा के अनुरोध और जनमत संग्रह के आधार पर 1975 में सिक्किम को भारत में शामिल किया गया। देसी रियासतों के भारत में विलय के लिए 22 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को सरदार वल्लभ भाई पटेल के नेतृत्व में रियासती मंत्रालय का गठन किया गया। जम्मू जम्मू कश्मीर का भारत में विलय विलय पत्र द्वारा हैदराबाद का सैन्य कार्यवाही द्वारा तथा जूनागढ़ का विलय जनमत संग्रह द्वारा हुआ। भारत राज्यों का संघ यूनियन ऑफ स्टेट्स है, परंतु संघ की इकाइयों अर्थात राज्यों को संघ से पृथक होने का अधिकार नहीं है। नए राज्यों के निर्माण और वर्तमान राज्यों के क्षेत्रों, सीमाओं और नामों में परिवर्तन के लिए कोई भी विधेयक राष्ट्रपति की सिफारिश के पश्चात ही किसी सदन में प्रस्तुत किया जा सकता है। ऐसा विधेयक संसद के साधारण बहुमत द्वारा पारित किया जा सकता है। भाषाई आधार पर राज्यों का पुनर्गठन 1956 में किया गया। नागरिकता। भारतीय संविधान में नागरिकता शब्द को परिभाषित नहीं किया गया है। संविधान में एकल नागरिकता का प्रावधान है। नागरिकता से संबंधित विषयों पर विधि बनाने की शक्ति संसद में निहित है। अनुच्छेद 11 अर्थात आर्टिकल 11 के तहत नागरिकता संबंधी नियमों के लिए संसद नागरिकता संबंधी नियमों के लिए संसद द्वारा भारतीय नागरिकता अधिनियम 1955 पारित किया गया है। भारत की नागरिकता जन्म, उद्भव, पंजीकरण, देशीकरण या भूमि विस्तार द्वारा प्राप्त की जा सकती है। दिसंबर 2003 में विदेशों में बसे भारतीय मूल के लोगों को कुछ शर्तों के साथ दोहरी नागरिकता का नागरिकता प्रदान करने का प्रावधान किया गया, जिसे ओवरसीज सिटीजनशिप ऑफ इंडिया का नाम दिया गया। ओवरसीज सिटीजनशिप ऑफ इंडिया का नाम दिया गया। नाम दिया गया।
संविधान के भाग तीन, मूल अधिकार मूल अधिकार संविधान के भाग तीन, अनुच्छेद बारह से पैंतीस में छह प्रकार के मूल अधिकारों का वर्णन किया गया है। मौलिक अधिकारों के विचार की उत्पत्ति 1215 के इंग्लैंड के मैग्ना कार्टा से हुई मानी जाती है। सर्वप्रथम सत्रह सौ नवासी में फ्रांस ने अपने संविधान में मौलिक अधिकारों को स्थान दिया था। अनुच्छेद सोलह सभी नागरिकों को राज्य के अधीन किसी नियोजन में अवसर की समानता की गारंटी देता है। अनुच्छेद उन्नीस द्वारा प्रदत्त स्वतंत्रता का अधिकार केवल नागरिकों को प्राप्त है, अनागरिकों को नहीं है। अनुच्छेद उन्नीस वन के अधीन फुटपाथ पर व्यापार करना न्यायालय द्वारा मूल अधिकार निर्धारित किया गया है। अनुच्छेद बीस क्लाउज वन किसी दंडिक विधि को भू भूतलक्षी अर्थात पूर्वगामी प्रभाव से लागू किए जाने का निषेध करता है। अनुच्छेद बीस क्लाउज टू किसी व्यक्ति को दोहरे दंड से संरक्षण प्रदान करता है, अर्थात किसी व्यक्ति को एक ही अपराध के लिए एक बार से अधिक अभियोजित और दंडित नहीं किया जाएगा। अनुच्छेद बीस क्लाउज थ्री के अनुसार कोई भी व्यक्ति तब तक निर्दोष माना जाएगा जब तक उसे अपराधी न सिद्ध कर दिया जाए। उन्नीकृष्णन वाद में प्रारंभिक शिक्षा का अधिकार अनुच्छेद इक्कीस के अंतर्गत न्यायालय द्वारा मौलिक अधिकार निर्धारित किया गया था। मेनका गांधी बनाम भारत संघवाद में उच्चतम न्यायालय ने नैसर्गिक न्याय के सिद्धांत का प्रतिपादन करते हुए निर्णय दिया कि किसी व्यक्ति को प्राण व दैहिक स्वतंत्रता से वंचित करने के लिए विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया उचित, न्यायपूर्ण और युक्तियुक्त होनी चाहिए। अनुच्छेद 21 कार्यपालिका तथा विधायिका दोनों के कृत्यों के विरुद्ध संरक्षण प्रदान करता है। अनुच्छेद चौदह विधि के समक्ष समता और विधियों के समान संरक्षण का प्रावधान करता है। तात्पर्य यह है कि सभी व्यक्तियों पर समान विधि लागू होगी। मूल अधिकार वाद योग्य है, अर्थात मौलिक अधिकारों की रक्षा के लिए न्यायालय की शरण ली जा सकती है। राज्य द्वारा बनाई गई कोई विधि यदि मौलिक अधिकारों को छीनती या कम करती है तो न्यायालय उसे अवैध घोषित कर सकता है। मौलिक अधिकारों पर युक्तियुक्त निर्बंधन निर्बंधन लगाया जा सकता है। न्यायिक पुनर्विलोकन संविधान का आधारभूत ढांचा है तथा इसे संविधान संशोधन द्वारा निरसित नहीं किया जा सकता। वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता अनुच्छेद उन्नीस क्लाउज वन या का में या का में किसी राजनीतिक दल द्वारा बंद का आह्वान करने की स्वतंत्रता निहित नहीं है। अनुच्छेद पंद्रह समता का अधिकार राज्य को केवल धर्म, जाति, मूल, वंश, लिंग, जन्म स्थान या इनमें से किसी के आधार पर विभेद का प्रतिषेध करता है, पर इन आधारों को किसी अन्य आधार के साथ मिलाकर विभेद किया जा सकता है। अनुच्छेद पंद्रह विभेद का प्रतिषेध करता है, परंतु युक्तियुक्त वर्गीकरण का प्रतिषेध नहीं करता है। अनुच्छेद पंद्रह क्लाउज थ्री स्त्रियों और बच्चों के लिए विशेष उपबंध को मान्यता प्रदान करता है। अनुच्छेद पंद्रह क्लाउज थ्री के तहत। अनुच्छेद पंद्रह क्लाउज फाइव तिरानवेवां संविधान संशोधन अधिनियम 2005 द्वारा जोड़ा गया, जो सामाजिक व शैक्षिक रूप से पिछड़े नागरिकों, अनुसूचित जातियों और जनजातियों को शिक्षण संस्थाओं में प्रवेश के लिए आरक्षण का उपबंध कराता है। न्यायालय ने निःशुल्क विधिक सहायता को नैसर्गिक न्याय का न्याय का एक अंग माना है और इसे अनुच्छेद 21 के अंतर्गत मौलिक अधिकार घोषित किया है। उच्चतम तथा उच्च न्यायालय को मूल अधिकारों को प्रवर्तित कराने का अधिकार प्राप्त है, अतः इन्हें मूल अधिकारों का संरक्षक कहा जाता है। अनुच्छेद 24 बाल श्रम का निषेध करता है। इसके अनुसार चौदह वर्ष से कम उम्र के बालकों को कारखाने, खाने या किसी अन्य संकटमय कार्यों में नहीं लगाया जा सकता। अनुच्छेद उनतीस यह कहता है कि अल्पसंख्यक वर्गों को अपनी विशेष भाषा, लिपि या संस्कृति को बनाए रखने का अधिकार प्रदान करता है। उच्चतम न्यायालय अनुच्छेद बत्तीस के अंतर्गत मूल अधिकारों को प्रवर्तित कराने के लिए आवश्यक निर्देश, आदेश या रिट जारी कर सकता है। केशवानंद भारती बनाम केरल राज्यवाद के अनुसार संसद मूल अधिकारों में संशोधन कर सकती है, परंतु संविधान के आधारभूत ढांचे में परिवर्तन नहीं कर सकती। संविधान का अनुच्छेद तेरह न्यायिक पुनर्विलोकन के सिद्धांत को जन्म देता है। मौलिक अधिकार राज्य के विरुद्ध प्राप्त अधिकार है, इसी कारण अनुच्छेद बारह में राज्य को परिभाषित किया गया है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद चौदह में मानवाधिकार घोषणा पत्र का अनुसरण किया गया है। इसमें नैसर्गिक न्याय का सिद्धांत अंतर्निहित है। भारतीय संविधान में मौलिक अधिकार के साथ साथ उनके उपवादों, अपवादों का भी वर्णन है। संविधान द्वारा प्रदत्त मौलिक अधिकारों को निलंबित करने की शक्ति राष्ट्रपति में निहित है। केशवानंद भारती वाद के निर्णय के अनुसार संसद मौलिक अधिकारों में संशोधन कर सकती है, परंतु संविधान के आधारभूत ढांचे में परिवर्तन नहीं कर सकती है। विधि के समक्ष समता ब्रिटेन के अलिखित संविधान से प्रेरित है, जिसमें डाइसी द्वारा प्रतिपादित विधि के शासन rule of rule of law की अवधारणा व्यक्त है, अर्थात प्राप्त है।
विधियों के समान संरक्षण का अर्थ समान परिस्थितियों में रहने वाले व्यक्तियों से समान व्यवहार, न कि असमान परिस्थितियों में रहने वाले व्यक्तियों के साथ समान व्यवहार। विधि के समक्ष समता और विधियों के समान संरक्षण पर व्यक्ति की प्राकृतिक परिस्थिति और योग्यता के आधार पर युक्ति युक्त विभेद किया जा सकता है। अनुच्छेद 16 के अनुसार राज्य किसी नागरिक के विरुद्ध केवल धर्म, मूल, वंश, जात, लिंग, जन्म स्थान या इनमें से किसी या इनमें से किसी आधार पर इनमें से किसी आधार आधार पर कोई विभेद नहीं करेगा। अर्थात विदेशियों के साथ और इन आधारों से अलग किसी आधार पर विभेद किया जा सकता है। विभेद किया जा सकता है। अनुच्छेद सत्रह में अस्पृश्यता को समाप्त करने का प्रावधान है। इस अनुच्छेद पर महात्मा गांधी के विचारों की स्पष्ट छाप है। मूल संविधान में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षण की व्यवस्था 10 वर्ष के लिए की गई थी। अनुच्छेद उनतालीस गा को अनुच्छेद चौदह व सोलह के साथ मिलाकर पढ़ने से समान कार्य के लिए समान वेतन मूल अधिकार बन जाता है। अनुच्छेद उन्नीस क्लाउज वन में छह प्रकार की स्वतंत्रता का उल्लेख है, पर राज्य इन स्वतंत्रताओं पर युक्ति युक्त प्रतिबंध लगा सकती है। वाक स्वतंत्र शब्द अमेरिकी संविधान से लिया गया है, जबकि अभिव्यक्ति स्वतंत्र भारतीय संविधान की अपनी मौलिक व विशिष्ट व्यवस्था है। एमैनुअल बनाम केरल वाद केरल राज्यवाद के अनुसार मौन रहने का अधिकार अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता में निहित है। गैर वाणिज्य विज्ञापन अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का एक भाग है। संविधान में प्रेस की स्वतंत्रता का अलग से उल्लेख नहीं है। यह स्वतंत्रता अनुच्छेद उन्नीस क्लाउज वन का में अंतर्निहित है। किसी व्यक्ति का टेलीफोन टैप करना वाक अभिव्यक्ति अनुच्छेद उन्नीस क्लाउज वन तथा प्राण व दैहिक स्वतंत्रता स्वतंत्रता अनुच्छेद उन्नीस का उल्लंघन है।
सूचना का अधिकार तथा एकांतता का अधिकार अनुच्छेद 19 क्लाउज वन का तथा अनुच्छेद 21 के तहत न्यायालय द्वारा मूल अधिकार घोषित किया गया है। वृत्ति, उपजीविका, व्यापार या कारोबार के अधिकार में कारोबार बंद करने का अधिकार भी शामिल है। प्राण व दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद इक्कीस स्वतंत्रता संबंधी अधिकारों का मूल आधार है। प्राण व दैहिक स्वतंत्रता के अधिकार का अर्थ है मानव गरिमा और सभ्यता के अनुसार जीवन जीने का अधिकार है। जीविकोपार्जन का अधिकार प्राण व दैहिक स्वतंत्रता के अधिकार में शामिल है। सर्वोच्च न्यायालय के अनुसार आश्रय का अधिकार अनुच्छेद 19 क्लाउज वन या डा तथा अड़ा अनुच्छेद 19 के अंतर्गत मौलिक अधिकार है। विदेश भ्रमण का अधिकार अनुच्छेद 21 के अंतर्गत मौलिक अधिकार निर्धारित किया गया है। प्राण व दैहिक स्वतंत्रता के अधिकार में आत्महत्या का अधिकार शामिल नहीं है। छियासीवें संविधान संशोधन 2002 द्वारा छः से चौदह वर्ष की आयु के बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा मौलिक अधिकार घोषित किया गया अनुच्छेद इक्कीस का के तहत। निवारक निरोध कानून के अंतर्गत गिरफ्तार व्यक्ति तथा शत्रु देश के नागरिक को अनुच्छेद 22 के अंतर्गत अंतर्गत गिरफ्तारी और निरोध से संरक्षण प्राप्त नहीं है। श्रमिकों को श्रमिकों को प्राप्त मजदूरी न देना अनुच्छेद 23 के अंतर्गत शोषण के विरुद्ध अधिकार का उल्लंघन है। भारतीय संविधान में अनुच्छेद 25 से 28 में धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार निहित है। धर्म के प्रचार की स्वतंत्रता में बलात् धर्म परिवर्तन निहित नहीं है। भारतीय संविधान धार्मिक और भाषाई अल्पसंख्यकों को मान्यता प्रदान करता है, किंतु किंतु नृत्य जाति अल्पसंख्यकों को नहीं। अनुच्छेद 25 व 26 में धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार प्रदान किया गया है। पर राज्य धार्मिक आचरण से संबंधित लौकिक लौकिक क्रियाओं का विनियमन कर सकता है।
धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार लोक व्यवस्था, सदाचार और स्वास्थ्य के प्रतिबंधन के अधीन है। अनुच्छेद सत्ताईस अनुच्छेद सत्ताईस अनुच्छेद सत्ताईस धार्मिक प्रयोजनों के लिए करारोपण का प्रतिषेध करता है, परंतु फीस लगाने का नहीं। राज्य धार्मिक संस्थाओं के लौकिक प्रशासन के लिए फीस लगा सकता है। अनुच्छेद 28 द्वारा राजकीय शिक्षण संस्थाओं में धार्मिक शिक्षा को प्रति प्रतिषिद्ध किया गया है, पर यह प्रतिषेध नैतिक शिक्षा या धर्म के शैक्षणिक अध्ययन पर लागू नहीं है। अनुच्छेद तीस अल्पसंख्यकों को अपनी पसंद की शिक्षण संस्थाओं की स्थापना एवं संचालन का अधिकार प्रदान करता है, पर इसमें कुप्रबंधन का अधिकार शामिल नहीं है। चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के बाद संपत्ति का अधिकार मूल अधिकार न होकर एक विधिक अधिकार बन गया है। एक विधिक अधिकार बन गया है। मूल अधिकारों को परिवर्तित करने का अधिकार अनुच्छेद 32 के अंतर्गत स्वयं एक मूल अधिकार है। मूल अधिकारों का संरक्षण उच्चतम और उच्च न्यायालय दोनों ही प्रारंभिक आधिकारिकता में आते हैं। संवैधानिक उपचारों का अधिकार अनुच्छेद बत्तीस स्वयं में कोई अधिकार न होकर मौलिक अधिकारों को परिवर्तित कराने के लिए रक्षोपाय है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने संवैधानिक उपचारों के अधिकार अनुच्छेद बत्तीस को संविधान की आत्मा तथा उसका हृदय कहा है। मूल अधिकारों को परिवर्तित कराने का अधिकार नागरिक तथा अनागरिक सभी व्यक्तियों को प्राप्त है। न्यायालय के अनुसार संवैधानिक उपचारों का अधिकार भारतीय संविधान की मूलभूत संरचना का लक्षण है और इसे भारतीय संविधान संशोधन द्वारा भी निरसित नहीं किया जा सकता है। मौलिक अधिकारों के संरक्षण के लिए उच्चतम तथा उच्च न्यायालय द्वारा पाँच प्रकार के रिट बंदी, प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, अधिकार परीक्षा, प्रतिषेध तथा उत्प्रेषण जारी किए जा सकते हैं। राज्य की सुरक्षा के लिए मौलिक अधिकारों पर प्रतिबंध लगाया जा सकता है। मौलिक अधिकारों पर प्रतिबंध लगाया जा सकता है।
आपात उद्घोषणा के दौरान भी अनुच्छेद 20 अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण तथा अनुच्छेद 21 प्राण व दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण द्वारा प्रदत्त अधिकार निलंबित नहीं किया जा सकते, नहीं किया जा सकते हैं। प्रतिषेध और उत्प्रेषणा उस उत्प्रेषण न्यायिक रिट है जिसे अधीनस्थ न्यायालयों को जारी किया जाता है। सत्तानवे संविधान संशोधन विधेयक 2011 द्वारा सहकारी समिति बनाने की स्वतंत्रता को अनुच्छेद उन्नीस वन गा में मौलिक अधिकारों में शामिल किया गया है। मौलिक अधिकारों में शामिल किया गया है। सत्तानवेवां संविधान संशोधन विधेयक 2011 सहकारी समितियों को संवैधानिक दर्जा प्रदान करता है। ऐसा देश ऐसा देश में सहकारिता आंदोलन को प्रोत्साहित करने के लिए किया गया है। नीति नीति के निदेशक तत्व। नीति निदेशक तत्व। राज्य की नीति के निदेशक तत्व भाग चार अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन तक आयरलैंड के संविधान से प्रेरित है। मूल अधिकारों के विपरीत नीति के निदेशक तत्व वाद योग्य नहीं है, अर्थात इन्हें परिवर्तित कराने के लिए न्यायालय की शरण ली जा सकती नहीं ली जा सकती है, अर्थात इन्हें परिवर्तित कराने के लिए न्यायालय की शरण नहीं ली जा सकती है। नीति के निदेशक तत्व कल्याणकारी राज्य की संकल्पना की पुष्टि करता है तथा सामाजिक आर्थिक लोकतंत्र की स्थापना पर बल देता है। नीति के निदेशक तत्वों को लागू करना राज्य का कर्तव्य निर्धारित किया गया है तथा इसे जनता की शक्ति प्राप्त है। नीति के निदेशक तत्वों में महात्मा गांधी के आदर्शों को दर्शाया गया है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के अनुसार नीति निदेशक तत्वों का लक्ष्य आर्थिक लोकतंत्र की स्थापना करना है। मूल अधिकार और नीति के निदेशक तत्व एक दूसरे के पूरक हैं। उदाहरण के लिए अनुच्छेद चौदह अठारह समता का अधिकार चौदह से लेकर अठारह तक समता का अधिकार प्रदान करता है, तो अनुच्छेद अड़तीस से उनतालीस तक राज्य को उन दशाओं के उन दशाओं के सृजन का निर्देश देते हैं जिसमें समता का व्यवहार सुनिश्चित किया जा सके।
नीति निदेशक तत्व के अनुच्छेद इक्यावन में विश्व शांति के प्रति भारत की प्रतिबद्धता दोहराई गई है। संविधान में वर्णित नीति निदेशक तत्वों के प्रावधान जम्मू कश्मीर राज्य पर लागू नहीं होते। नीति के निदेशक तत्वों को राज्य के नैतिक कर्तव्य की संज्ञा दी जाती है। अनुच्छेद चौवालीस समता नागरिकों के लिए समान नागरिक संहिता एकमात्र ऐसा नीति निदेशक तत्व है जिसे लागू करने का प्रयास अभी तक नहीं किया गया है। छियासीवें संविधान संशोधन 2002 द्वारा अनुच्छेद 45 में छः वर्ष तक के बच्चों की देखभाल और शिक्षा का प्रयत्न करना राज्य का कर्तव्य निर्धारित किया गया है। अनुच्छेद 50 के अंतर्गत लोक सेवाओं में कार्यपालिका से न्यायपालिका का पृथक्करण करना राज्य का कर्तव्य निर्धारित किया गया है। अनुच्छेद उनतालीस का राज्य को सबके लिए समान न्याय और निःशुल्क विधिक सहायता उपलब्ध कराने का निर्देश देता है। यह अनुच्छेद बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा जोड़ा गया है। अनुच्छेद 40 राज्य को ग्राम पंचायतों के गठन का निर्देश देता है। इसे संविधान के तिहत्तरवें व चौहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा पूरा किया गया है। सत्तानवें संविधान संशोधन विधेयक 2011 द्वारा संविधान के भाग चार राज्य के नीति के निदेशक तत्व में अनुच्छेद तिरालीस खा जोड़कर सहकारी समिति समितियों के स्वैच्छिक गठन, लोकतांत्रिक नियंत्रण तथा लोकतांत्रिक नियंत्रण तथा व्यवसायिक प्रबंधन व्यवसायिक प्रबंधन व्यवसायिक प्रबंधन को विकसित करने का प्रयास करना राज्य का कर्तव्य निर्धारित किया गया है। मूल कर्तव्य मूल कर्तव्य। बस भाई आज तक इतने, इसके बाद अगली वीडियो में कल के लिए, अगली वीडियो कल के लिए।